हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला वीडियो IEX के नंबर कैसे रहे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, चाहो तो इसको भी कवर कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस वीडियो में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे दो Stocks को मैं कवर करने वाला हूँ। बहुत ध्यान से सुन लेना कि यहाँ पे दो कंपनीज है, इन दोनों कंपनी के नंबर्स आए हैं एंड नंबर्स बाजार क्लोज हो जाने के बाद आए हैं। सो डेफिनेटली कल के दिन हम लोग को बाजार को नंबर कैसे लगे उसका रिएक्शन देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो बाजार की जो चीज़ है वो बाजार के ऊपर छोड़ देंगे, हमें हम मतलब पर्सनली हमें नंबर कैसे लगे तो हमें खुद से भी तो स्टडी करना चाहिए, तो उसी से रिलेटेड बात होने वाली है। सो इन दो नंबर्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, राइट, मतलब दो कंपनीज की है, तो पहले कंपनी की अगर मैं बात करूँ, बहुत ध्यान से सुन लेना, जल्दबाजी मत करना क्योंकि बहुत सारे लोग जल्दबाजी करते हैं एंड मतलब जो ऑलरेडी चीज़ें जिस सवाल के जवाब डिटेल में मैंने वीडियोस में ही दिए हैं वही सवाल कमेंट सेक्शन में पूछते हैं, मतलब वो वीडियो को देखते नहीं है, डायरेक्टली कमेंट स्टार्ट हो जाते हैं। सो इसलिए कहना चाहूँगा कि बहुत शांति से सुन लेना। सो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि दो Stocks की बात हो रही है, उसमें से एक स्टॉक बहुत ध्यान से सुन लेना, एक स्टॉक ऐसा है कि उसके नंबर खराब नहीं है। खराब मतलब क्या कि परफॉर्मेंस अच्छा ही दिखाया है, बट पर्सनली, पर्सनली मतलब मैं अपने स्टडी के हिसाब से बात कर रहा हूँ कि मैं डिसअपॉइंटेड हूँ। क्यों डिसअपॉइंटेड? क्योंकि इस कंपनी ने उम्मीद बहुत अच्छी दिखाई थी। उम्मीद मतलब क्या कि कंपनी के जो ट्रेलर रहता है, क्वार्टर वन के अपडेट्स रहते हैं, वो बहुत अच्छे थे। इसका जो कॉम्पिटिटर था उसने जो नंबर पेश किया था वो तो भाई धमाकेदार ही था और क-, मतलब कंपनी ने कमाल ही कर दिया। पर यहाँ पे मतलब इस कंपनी से रिलेटेड मुझे उम्मीद थी कि अच्छा कर सकता है, बट वैसा तो कुछ हुआ नहीं। अगेन कहना चाहूँगा कंपनी के नंबर खराब नहीं है, बट मेरे स्टडीज़ के हिसाब से मैं चाहता था कि ये बहुत अच्छा करेगा करके, बट वैसा देखने को नहीं मिला है। इसका अर्थ ये है कि क्या मैं इस कंपनी से एग्जिट करूँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, राइट। कंपनी के नंबर अच्छी है बट येस मेरे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं है। ये मैंने पहला पॉइंट क्लियर कर दिया, कौन सी कंपनी उसके ऊपर हम लोग जरूर आएँगे, बट ये बताना इंपॉर्टेंट रहता है। सेकंड कंपनी की बात करें तो यहाँ पे कंपनी के नंबर एक्चुअल में इतने कुछ दमदार नहीं है एंड वो एक्सपेक्टेड ही था क्योंकि पूरा सेक्टर ही वैसा चल रहा है। सो चलिए अभी इन दोनों कंपनीज को स्टडी कर लेते हैं, राइट। जितना इंपॉर्टेंट था सारी बातें मैंने बता दी। तो पहली कंपनी आ जाते हैं जिसके कंसोलिडेटेड नंबर्स मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया। अभी आप बोलोगे सर ये कौन सी कंपनी है, तो ये है Macrotech developers. Yes, Macrotech developers या फिर जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म से लोधा बिल्डर नाम से भी नाम से यहाँ पे जानते हैं। हालांकि मैंने आप लोग को बहुत बार यहाँ पे साफ-साफ चीज़ें यहाँ पे बताई है कि रियल एस्टेट आपका कभी भी फर्स्ट चॉइस नहीं होना चाहिए, बट स्टिल अगर आप इंटरेस्टेड हो रियल एस्टेट में यहाँ पे, तो मैंने आप लोगों को बताया Godrej property, Oberoi realty and Lodha builder जो अभी अभी आईपीओ के थ्रू मार्केट में यहाँ पे आया है, वो पर्सनली यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे ओके ओके लगता है, तो इसलिए यहाँ पे कुछ मैंने चीज़ें आप लोगों को स्टडी करने के लिए दिए थे एंड अच्छे खासे रिटर्न्स भी अभी भी यहाँ पे बन रहे हैं। सो आप सभी लोगों को याद होगा ओबेरॉय रियल्टी ने बहुत ही शानदार नंबर दिखाए थे एंड इसीलिए एक्सपेक्टेशन था कि लोधा बिल्डर तो कमाल कर देगा। कल के वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बताया था कि इसके नंबर आने वाले ज़रूर देख लेना, क्योंकि एक्साइटमेंट ज़्यादा है, बट एक्साइटमेंट मेरी तो एक्साइटमेंट मतलब लिटरली यहाँ पे मतलब जैसे कंपनी से मैं एक्सपेक्ट कर रहा था वैसे नंबर्स नहीं है। मतलब आप देख सकते हैं जून मार्च जून सीक्वेंस ठीक है। टोटल इनकम अगर आप देखोगे छब्बीस सौ करोड़, साढ़े तीन हज़ार करोड़, सत्रह सौ करोड़, मतलब ईयरली अच्छे नंबर्स है, क्वार्टरली थोड़ा सा डाउनफॉल है, राइट। सो नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी के खर्चे अगर हम लोग देखेंगे तो तेईस सौ करोड़, छब्बीस सौ करोड़, पंद्रह सौ करोड़ एंड इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करेंगे तो कंपनी प्रॉफिट में ही रहती है। तो कंपनी का प्रॉफिट कितना है, three twenty seven crore, eight hundred crore and two one nine crore. तो ऐसी बात नहीं कि कंपनी का ईयरली परफॉर्मेंस खराब हुआ है, दो सौ उन्नीस करोड़ से तो सवा तीन सौ करोड़ तो कमाई है, आठ सौ करोड़ से थ्री हंड्रेड करोड़, यस ये बहुत कम यहाँ पे नजर आ रहा है। बट जैसे मैंने कहा कि क्यू वन के नंबर ओके ओके है, राइट, ईयरली तो अच्छा परफॉर्मेंस किया है, बट पर्सनली मैं एक्सपेक्ट कर रहा था ये कंपनी बहुत अच्छा यहाँ पे कर सकता है, मतलब ईयरली अच्छा किया है कंपनी ने जो कि हम लोग देख रहे हैं, तो ये तो मान ही रहा था, बट मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा था कि ये क्वार्टरली भी अच्छा करेगा। एंड जैसे मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि ओबेरॉय रियल्टी ने तो कमाल कर दिया था, बट इस कंपनी ने इतना कमाल नहीं किया, राइट। तो पर्सनली डिसअपॉइंटेड हूँ। देख लेते हैं अभी बाजार को ये नंबर कैसे लगे, क्योंकि जैसे मैं कहता हूँ दोस्तों कि हर किसी का अपना अपना नजरिया अलग रहता है। कुछ लोगों का नंबर अच्छे लग सकते हैं, कुछ लोगों को नहीं अच्छे लग सकते। ये मैं बार बार कहता हूँ कि कुछ लोगों को येस बहुत अच्छे लगते हैं, कुछ लोगों को बहुत ख़राब भी लगते हैं। सो पर्सनली मुझे यहाँ पे नंबर्स में इतना दम नहीं लगा। यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि मैं इस कैटेगरी में आना पसंद करूँगा, थोड़ा सा मैं लिटिल बिट डिसअपॉइंटेड हूँ इस कंपनी से रिलेटेड, क्योंकि क्यू वन के अपडेट्स इन्होंने बहुत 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 शानदार दिखाए थे। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। सो टैक्स पे करने के बाद कितना बच गया यहाँ पे नेट प्रॉफिट, तो दो सौ सत्तर करोड़, इसके पहले पाँच सौ, सवा पाँच सौ करोड़ और उसके पहले एक सौ साठ करोड़। सो ईयरली अच्छा ही है परफॉर्मेंस, क्वार्टरली यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था यहाँ पे भी अच्छा आ सकता है। ठीक है, अभी यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है नंबर्स, यहाँ पे हम लोग एक्सपेंसेस भी कह सकते हैं एंड इनकम भी इतना ज़्यादा कुछ खास देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। ठीक है, ओके ओके परफॉर्मेंस हम लोग इसको यहाँ पे नोट यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग इसी चीज़ को आगे अगर दोहराते हैं तो आप लोगों को क्या मिल जाता है, येस अर्निंग पर शेयर मिल जाता है, जो कि नेट प्रॉफिट का ही रिफ्लेक्शन रहेगा, ज़्यादा कुछ नहीं। Five point six two, eleven point one two and three point six six. So yearly अच्छा है, क्वार्टरली डाउन है, राइट। तो लोधा बिल्डर के जो नंबर्स है वो मैंने अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, नंबर्स इतने भी खराब नहीं है, बट पर्सनली हर किसी की अपनी राय होती है। तो वैसे मैं पर्सनली थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ। अभी बाजार को अच्छे लगे नहीं लगे कल पता चल जाएगा। तो चलिए पहली कंपनी तो यहाँ पे हो गई एंड फिलहाल अभी कंपनी क्या मतलब क्या ट्रेड कर रही है, चलो उसके ऊपर भी आ जाते हैं। सो आप देख सकते हैं आज के दिन तो लगभग 2.73% तेज था यहाँ पे। शायद से हम बोल सकते हैं कि एक्सपेक्टेशन था इसीलिए यहाँ पे तेजी आता, क्योंकि मार्केट में तो गिरावट थी बट स्टिल यहाँ पे प्रेशर, मतलब प्रेशर में भी अच्छा किया। पाँच दिन में आप देख सकते हैं अच्छा कर रहा है, एक महीने में साढ़े बारह परसेंट से ज़्यादा की तेजी लाइट मैक्रोटेक डेवलपर्स की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कि कॉम्पिटिटर ने अच्छा किया था। ओवरऑल छः महीने की बात करें वो तो मार्केट डाउन है, इसके हिसाब से ये भी डाउन है।
एक साल में 38% के रिटर्न्स, राइट, उससे ज़्यादा थे, मार्केट डाउन है इसीलिए आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ से भी हम लोग को गिरावटें देखने को मिली एंड अभी तक जो कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस रहा है वो मतलब आपका पैसा डबल तो यहाँ पे हो चुका है। जब ये आईपीओ आया था आप सभी लोगों को मैंने बताया था कि यहाँ पे पर्सनली मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत इंटरेस्टेड था। इंटरेस्टेड मतलब क्या कि रियल एस्टेट में अगर जाना ही है कि यहाँ पे उसके हिसाब से पॉलिटिकली भी एडवांटेज है, आप लोगों को पता है, मैंने इसके ऊपर डिटेल वीडियो भी बनाया था। तो पैसा थोड़ा ही लगाया था एंड अच्छा खासा तो ग्रोथ तो यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है, राइट। मेन कोर इनकम कभी भी मैं इस कंपनी में लगाना पसंद नहीं करूँगा, इनफैक्ट इस सेक्टर में ही लगाना पसंद नहीं करूँगा, बट स्टिल जहाँ पे मुझे मेरी स्टडीज़ के हिसाब से अच्छा खासा कुछ लगता है कि पैसा बन सकता है वहाँ पे मैं थोड़ा बहुत जाना पसंद करता हूँ। तो ठीक है, कहानी खत्म हो गई लोधा बिल्डर्स की। अभी आ जाते दूसरे कंपनी के ऊपर जहाँ पे वाकई में कंपनी के नंबर इतने कुछ खास यहाँ पे नहीं है, बिल्कुल भी दम नज़र सामने नहीं आ रहा है। सो, अभी देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं वही दूसरे कंपनी के ऊपर, कंसोलिडेटेड नंबर है। टोटल पहले तो सीक्वेंस देख लेते हैं, जून मार्च जून, ठीक है। टोटल इनकम देख लेना 128, ठीक है। देन लास्ट टाइम कितना था 124, ठीक है। उसके पहले 104, सो 104 कितना हो गया 128, ठीक है। 124 128, मतलब इनकम तो अच्छा ही है, कोई दिक्कत है तो यहाँ पे है नहीं। देन कहाँ पे गड़बड़ हो गई, खर-, खर्चे, खर्चे आप देख सकते हैं 113, लास्ट टाइम था 105 एंड उसके पहले था, अ, 86। सो 86 का खर्चा 113, 105 का खर्चा 113 एंड जितना खर्चा बढ़ा है, जिस, अ, रफ्तार से खर्चा बढ़ा है, इनकम उतने रफ्तार से नहीं बढ़ा है, तो मार्जिन्स के ऊपर इम्पैक्ट प्लस प्रॉफिट में यहाँ पे अच्छी खासी गिरावट, गिरावट मतलब लॉस में नहीं गया है, बट यहाँ पे क्वार्टरली एंड ईयरली हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। So income minus expenditure profit मिलता है। तो चलिए कितना प्रॉफिट है तो आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। प्रॉफिट बिफोर टैक्स 14,855, ये कंपनी का प्रॉफिट जो कि लास्ट टाइम था 18,733 और उसके पहले कितना था 17,943। सो आप देख सकते हैं 7943 14 हो गया, अठारह सेवन थ्री थ्री फोर्टीन एट फाइव फाइव हो गया। सो क्वार्टरली ईयरली दोनों में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है, राइट। एंड ये कंपनी कौन सी है दोस्तों, तो आईटी सेक्टर की ही दिग्गज कंपनी टेक महिंद्रा। यस दोस्तों, टेक महिंद्रा जिससे रिलेटेड कल मैंने वीडियो बनाया था। ऑब्वियसली कल का वीडियो एक अलग पार्ट से रिलेटेड था, उसको मिक्स मत कर लेना। जैसे मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में भी बताया था कि बहुत ध्यान से सुन लेना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जल्दी कमेंट सेक्शन भरने के लिए बहुत फटाफट फटाफट शुरू हो जाते हैं। सो ऐसा नहीं, अगर हम लोग कल के दिन की बात करें तो आपको पता है five G, artificial intelligence and metaverse की बात करें, ये फ्यूचर के टेक्नोलॉजी से, उसमें अगर किसी को अच्छा एक्सपीरियंस है, जिन्होंने इन प्रोजेक्ट्स के ऊपर ऑलरेडी काम किया है, तो उसमें टेक महिंद्रा का एक्सपीरियंस अच्छा है, तो उससे रिलेटेड वो वीडियो था। अभी की इस वीडियो की बात करें, ये तो नंबर्स थे, अभी प्रीवियस क्वार्टर कैसा चला उसके हिसाब से, एंड जैसे कि TCS, Wipro, Infosys, HCL Tech, सभी के नंबर्स में हम लोग को यहाँ पे थकानी देखने को मिली थी, तो वही चीज़ यहाँ पे भी रिफ्लेक्ट होती हुई देखने को मिली। अल्टीमेटली जो फाइनल प्रॉफिट है आफ्टर टैक्स वो भी आप देख सकते हैं कितना है, 11475, राइट। अ, उसके पहले कितना था 15453 एंड उसके पहले कितना था साढ़े तेरह हज़ार के करीब पकड़ लेना। तो आप देख सकते हैं साढ़े तेरह हज़ार कितना है, मतलब ग्या-, साढ़े ग्यारह, मतलब कम हो गया, और यहाँ पे साढ़े पंद्रह था वो साढ़े ग्यारह हो गया। सो क्वार्टरली ईयरली दोनों तरफ से हम लोग को धज्जियाँ उड़ती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसी चीज़ का रिफ्लेक्शन आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, यस बिल्कुल आप लोगों को देखने को मिलेगा ईपीएस में। तो ईपीएस भी देख सकते हैं 12.84, 17.09 एंड 15.43। सो आराम से कंपेयर कर सकते हो ईयरली एंड क्वार्टरली दोनों तरफ से हम लोग को टेक महिंद्रा के जो नंबर्स है उनके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट देखने को यहाँ पे साफ-साफ मिल रहा है। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, कल का वीडियो जो था उसको मिक्सअप मत कर लेना। सर कल तो बता रहे थे सर ये इसका बाप है वो उसका बाप है, तो ऐसा नहीं, वो उस टेक्नोलॉजी की मैं बात कर रहा हूँ जो कि अभी तक इंडिया में उस लेवल तक नहीं आई है, जस्ट शुरू हुई है। कौन सी? वही फाइव जी ए आई मेटावर्स। तो उसमें अगर प्रोजेक्ट्स की अगर हम लोग बात करें, कभी भी कोई खबर आ जाती है फाइव जी ए आई मेटावर्स की, सो ज़रूर आप फोकस रख लेना, टेक महिंद्रा का नाम आपको किधर ना किधर भी वहाँ पे मिल सकता है, तो उसके लिए वो वीडियो था, ठीक है। सो अभी इस नंबर्स की अगर हम लोग बात करें तो डेफिनेटली ये तो प्योर डिसअपॉइंटेड नंबर है, जो कि हर कोई लार्ज आईटी कंपनी, जितने भी बड़े-बड़े ये आईटी कंपनीज है उन सभी के नंबर शायद से आखिरी वाला ही था। मतलब ये जो हम लोग आईटी सेक्टर की अगर हम लोग बात करते हैं इसमें ये टॉप लीडर्स है, राइट। कौन से? टीसीएस, तो टीसीएस ने ही शुरुआत कर दी थी कि उनके नंबर फ्लैट थे। देन अगर हम लोग बात करें उसके नीचे इन्फोसिस आते हैं, इन्फोसिस में भी फर्स्ट टाइम हम लोग को क्वार्टरली नंबर्स में गिरावट देखने को मिली। विप्रो के नंबर में भी कोई स्ट्रेंथ नहीं था, एचसीएल टेक भी वैसा ही था एंड टेक महिंद्रा बाकी था, तो उस कंपनी के भी नंबर्स हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए, इतनी कुछ ज़्यादा स्ट्रेंथ नज़र यहाँ पे नहीं आई है, खास करके बड़े आईटी कंपनीज में। अभी छोटे आईटी कंपनीज कैसे परफॉर्मेंस करते हैं उसमें तो हैप्पीएस्ट माइंड ने अच्छा किया, टाटा एलेक्सी ने अच्छा किया, राइट, एल टी टी एस ने अच्छा किया, आज के पी I T take की भी नंबर है, तो वहाँ पे देखना इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सो ये थे टेक महिंद्रा के नंबर, और जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया, नंबर तो बाजार क्लोज हो जाने के बाद आए हैं एंड पर्सनली देखा गया तो नंबर्स में क्वार्टरली एंड ईयरली इतना कुछ ज़्यादा स्ट्रेंथ नजर यहाँ पे नहीं आया है। सो ज़रूर यहाँ पे गिरावट के चांसेस भी यहाँ पे बन सकते हैं। वैसे तो कंपनी देखा गया तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, ऑब्वियसली यहाँ पे आप लोगों को उस प्रकार के रिटर्न्स नहीं मिलेंगे 500, 600, 800, 1000% के रिटर्न, उसके लिए तो माइक्रो कैप स्मॉल कैप जाना पड़ेगा। बट अगर आप एक सेफ कैपिटल रखना चाहते हो, पाँच पाँच साल में आप देख सकते हैं हंड्रेड डेढ़ सौ परसेंट रिटर्न कमाना चाहते हो, तो डेफिनेटली ये जो पहले पाँच कंपनीज मैंने आप लोगों को बताए थे आईटी सेक्टर के, वहाँ पे आप इजीली यहाँ पे आगे बढ़ सकते हो। सो, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि टेक महिंद्रा के नंबर एक्चुअल में इतने कुछ दमदार यहाँ पे नहीं है, तो यहाँ पे कल गिरावट के चांसेस यहाँ पे रह सकते हैं। एंड लोधा बिल्डर्स की बात करें तो नंबर्स तो यहाँ पे ईयरली अच्छा परफॉर्मेंस किया, बट पर्सनली मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि क्वार्टरली तो ये मतलब लिटरली धमाका मचा देगा, बट वैसा तो कुछ धमाका हुआ नहीं। इनफैक्ट हम लोग को गिरावट ही देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इन दोनों Stocks को कल अगर आप चाहो तो क्या कर सकते हो, एक शॉर्ट टर्म बेसिस के लिए स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि कल सिर्फ एक रिएक्शन देखने को मिलेगा। सो ज़रूर आपका खुद का पर्सनल जो ओपिनियन रहता है वो इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि एक अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, राइट, तो कल क्या होगा उसके हिसाब से आप लोगों ने अपने डिसीजंस को मॉडिफाई करना नहीं होता है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।